तो आ गए आप लोग। तो गाइज़ आज की वीडियो में हम बात करेंगे how to get select in any reality show. तो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइज़ इस वीडियो में मैं आपको कुछ टिप्स दूंगा, जिस टिप्स को आप यूज करके किसी भी अपने reality show में select होने के चांसेस को बढ़ा सकते हो। और गाइज़ मैं आपको ये बात बता दूं, मैं आपको इसमें कुछ ऐसा जादू नहीं बताने वाला जिससे आप मान लो वो कर दोगे तो आप select हो जाओगे, क्योंकि reality show में select होना बहुत ज़्यादा हार्ड है, बहुत बहुत ज़्यादा हार्ड है। लाइक कोई भी अंदाज़ा भी नहीं लगा सकता कि क्या करेंगे तो वो reality show में select हो सकते हो, क्योंकि उस दिन जज जो आपको आपका जजमेंट कर रहा है उसके दिमाग में क्या आता है उस पर डिपेंड करता है कि आप select होते हो या नहीं होते, क्योंकि कोई भी तीस सेकंड में आप दिखा नहीं सकते कि आपको कितना आता है, आप कितने अच्छे डांसर और reality show में बस तीस सेकंड का ही चांस मिलता है आपको अपने आप को शोकेस करने का। सो गाइज ये बहुत ज़्यादा मुश्किल है किसी भी reality show में select होना। पर गाइज इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स बताऊंगा जिसे आप फॉलो करोगे तो आपके चांसेस बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएंगे। और गाइज इस वीडियो में मैं आपको जो टिप्स दूंगा वो कोई शॉर्ट टर्म टिप्स नहीं होगा, ये एक लॉन्ग प्रोसेस का टिप्स होगा। लाइक आपको इस टिप्स को लॉन्ग टर्म के लिए फॉलो करना होगा, तब आपके reality show में select होने के चांसेस इंक्रीज हो गए। सो गाइस जो सबसे पहला टिप्स है वो है गेट फेमस। लाइक आपको सबसे पहले फेमस होना होगा, लेकिन आप लोग ये सोच रहे होगे कि आप reality show में जाओगे, टीवी पे आओगे तब ना फेमस होगे। मैं तो बोल रहा हूँ आपको पहले फेमस होने को, ये कैसे होगा? तो गाइज मेरे कहने का ये मतलब है कि आपको डांसिंग सीन में फेमस होना है, आपको अंडरग्राउंड सीन में फेमस होना है, डांसरों के बीच में फेमस होना है किसी भी reality show में जाने से पहले। लाइक जितने भी आप कंपटीशन हो तो उसमें आपको परफॉर्म करके फेमस होना है डांसरों के बीच में कि reality show में आपके जाने के चांसेस बढ़े। मतलब आपको सिंपली ये चीज़ करना है कि आप जिस एरिया में रहते हो उसमें जितने भी कंपटीशन होते हैं डांस के, छोटे हो या बड़े हो, आपको उसमें पार्टिसिपेट करना है और उसमें अच्छा परफॉर्म करके कुछ एक अवार्ड अचीव करना है, मतलब कुछ एक लेवल अचीव करना है जिससे आपको लोग पहचाने आपके एरिया के। फिर धीरे धीरे आपको नेशनल लेवल के कंपटीशन में जाना है, नेशनल लेवल के जितने भी कंपटीशन होते हैं डांस के उसमें आपको परफॉर्म करना है। वहाँ जाने का आपका ये फ़ायदा होगा, आप जीतो या ना जीतो, लेकिन आपको बहुत लोग वहाँ पहचानेंगे, वहाँ और भी डांसर आएंगे, उनसे आपका कॉन्टैक्ट अच्छा होगा। तो इस वजह से आप धीरे धीरे एक आप पॉपुलैरिटी गेन कर लोगे डांसिंग कम्युनिटी के बीच में, मतलब लोग आपको जान जाएंगे कि एक, एक ऐसा भी डांसर है इस नाम का। और गाइज ये करने से आपको ये फ़ायदा होगा कि जब आप अच्छे खासे फेमस हो जाओगे इंडिया में या अपने एरिया में भी आप इतने फेमस हो जाओगे कि अगर आपके एरिया से कभी भी किसी भी टॉप थ्री डांसरों को select करा जाए तो उसमें आपका नाम जरूर आए। आप इस तरीके से अगर फेमस हो जाओगे तो आपके reality show में जाने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। I mean एकदम गारंटी आपके पास हो जाएगा कि आप select हो गए हैं, क्योंकि जो भी reality show होते हैं उसमें नए चेहरे तो आते हैं, लेकिन नए चेहरे के चांसेस बहुत फाइव परसेंट ही कोई नए चेहरे होते हैं। जो भी आते हैं वो पहले से बहुत ज़्यादा फेमस होते हैं, डांसिंग सीन में बहुत ज़्यादा फेमस होते हैं, सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा फेमस होते हैं। इसलिए जो सबसे पहला आपको काम करना है वो आपको फेमस होना है, क्योंकि आप फेमस हो गए तो reality show में आप पक्के select किए जाओगे, क्योंकि उनको आपके डांसिंग से कोई मतलब नहीं होता, आप क्या हो उससे कोई मतलब नहीं होता, उनको बस टीआरपी से मतलब होता है। और टीआरपी उनको वही बंदा या बंदी दिला सकती है जो पहले से फेमस है, जिसे लोग पहचानते हैं। इसी वजह से आप अभी भी जितने भी reality show देख रहे होगे, आपको देखने से ये पता चल जाएगा कि आप ये डांसरों को पहले भी देख चुके हो।
इसलिए आपको सबसे पहले फेमस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है डांसिंग फील्ड में। और गाइस जो सेकंड टिप्स है वो है बी ओरिजिनल। आपको सबसे पहले ओरिजिनल बनना होगा। लाइक यहाँ ओरिजिनल का ये मतलब नहीं कि आप एकदम ओरिजिनल बनो, आपको अपने डांसिंग स्टाइल को ओरिजिनल बनाना होगा। लाइक आपको अपने डांसिंग स्टाइल को बाकियों से हट के बनाना होगा। लाइक जो बाकी लोग कर रहे हैं आपको उससे अलग करना होगा। फिर वो डांस स्टाइल आप बाहर से के किसी डांसर से इंस्पायर होकर क्यों ना आप टीवी पे आओ, लेकिन आपको ये करना ही होगा। आपको बाकी जो डांसर ऑडिशन दे रहे हैं उससे अपने स्टाइल को थोड़ा डिफरेंट रखना होगा और अपने डांस स्टाइल को ऐसा भी डिफरेंट मत बनाओ कि किसी को समझ में नहीं आए। डांसिंग आप ऐसी करो कि वो समझ में भी आने चाहिए स्टाइल को। लाइक अगर आप दो स्टाइल को फ्यूज भी करते हो तो वो उस स्टाइल का कुछ मतलब निकलना चाहिए कि हाँ देखने में म्यूजिक पे वो स्टाइल कुछ समझ में आए। तो आप इस तरीके से अपने एक डांसिंग स्टाइल को क्रिएट करो और एक नए तरीके का डांसिंग स्टाइल लेके आओ। और गाइस जो तीसरी चीज़ है वो है परफेक्ट और क्लीन कोरियोग्राफी। लाइक आपको कोरियोग्राफी बहुत परफेक्ट करनी है, टू द पॉइंट कोरियोग्राफी करनी है और बहुत ज़्यादा क्लीन कोरियोग्राफी करनी है। लाइक आपको ऑडिशन में ज़्यादा देर तक दिखाने का मौका नहीं मिलेगा, आपको 30 सेकंड या 40 सेकंड का मौका मिलेगा, तो उसमें आप उसी के अंदर आपको जितना कुछ भी आता है आपका जो सबसे अच्छा आपको वो आपको फिट करना है। आप गाना कोई सा भी SELECT करो, वो गाना थोड़ा यूनिक होना चाहिए और उस पर आपको जो चीज़ आता है आप अच्छे से फिट कर सको और वो देखने में बहुत ज़्यादा यूनिक लगना चाहिए। और गाइस आप जो भी कोरियोग्राफी करो वो पूरी क्लीन लगनी चाहिए। लाइक आपके जितने भी स्टेप्स हो वो पूरे क्लीन दिखने चाहिए, अच्छे से लोगों को समझ में आना चाहिए और अट्रैक्टिव होने चाहिए। सो गाइज ये थे वो तीन टिप्स जो आप फॉलो करके किसी भी reality show में SELECT होने के अपने चांसेस को इंक्रीज कर सकते हो। इनफैक्ट आप SELECT भी हो सकते हो और ये बहुत लॉन्ग टर्म के प्रोसेस है और यही एक आपके पास तरीका है। ये थोड़ा लंबा है, I mean इसमें आपको कम से कम एक साल रख सकते हैं एक अच्छे डांस स्टाइल को निकालने में, फिर लोगों के बीच में फेमस होने में, तब जाके आपके कहीं पर चांसेस बढ़ते हैं। और ये भी होता है कि बहुत लोग के लक अच्छे होते हैं, वो लाइक दो महीने में ही किसी reality show को क्रैक कर सकते हैं, लेकिन लक से SELECT होने वाले के चांसेस बस पाँच परसेंट रहते हैं। बाकी कोई चांसेस तो वो यही चांसेज है, लाइक 95% चांसेज यही है। अगर आप SELECT होना चाहते हो तो आपको इन टिप्स को फॉलो करना होगा। ये मैंने बहुत एक्सपीरियंस के बाद ये टिप्स मेरे को समझ में आए हैं और मैं बाकी डांसरों को भी ऑब्जर्व कर करके ये टिप्स मैंने निकाले उनसे बात करके। सो गाइज आई होप आपको ये वीडियो से कुछ हेल्प मिली हो। अगर आपको ये वीडियो से कुछ हेल्प मिली हो, आपको ये समझ आया हो कि डांसिंग फील्ड में कैसे क्या करना है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि सब्सक्राइब करेगा इंडिया तभी तो आगे बढ़ेगा इंडिया। तो गाइस इसी तरह डांसिंग में मेहनत करते रहो, नए नए चीज़ों को सीखते रहो। कीप डांसिंग, कीप स्ट्रोकिंग।